हेलो बच्चों, नमस्कार प्यारे बच्चों, आप में से लगातार बहुत सारे बच्चों को फोन आ रहे हैं कि सर्व चिंता हो रही है, आखिर हमारा रिजल्ट कफ तक आएगा बच्चों आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने NEED 2021 में बहुत अच्छा परफॉर्म किया और ऐसे बच्चों को लग रहा है कि जल्दी से एक बार रिजल्ट आए scorecard clear हो जाए, चीजे finalize हो जाए और एकदम cool हो जाए, उनकी tension सारी समाफ हो जाए अब बच्चों दूसरी तरफ बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो एकदम boundary पर हैं, उनको भी लग रहा है जल्दी से result आए ताकि वो जल्दी से अपने future की आँगे क्या करना है उनको strategy एक बार प्लान करता है बच्चों इससे पहले मैंने आपको बताया था कि Bombay High Court ने NTA को direct किया था दो बच्चों के लिए read neat exam की और Bombay High Court के उस decision को NTA ने challenge किया Supreme Court में जिसकी hearing होनी है 29th को तो बच्चों यहां से एक बात को clear है कि 29 से पहले result नहीं आ सकता या नहीं आएगा पर बच्चों यहां पर एक update है और वो update यह है कि Central Government का भी कहना है कि result is ready but they are unable to declare it because of decision of Bombay High Court यानि आपका result तयार हो चुका है आप में बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे क्या सा clearing के बाद result तयार होगा तो ऐसे तो और भी ज़्यादा समय लग सकता है लेकिन Center और NTA दोनों की तरफ से यह hint है कि आपका result तयार है और result इसलिए publish नहीं करा जा सकता Bombay High Court के उस decision के कारण तो बच्चों जैसे ही आपका result आएगा या इस hearing के बारे में कोई update आएगी हम लोग इस channel पर आपको प्रयास करेंगे सबसे पहले बताने का तो जो भी बच्चे नए हैं वो इस channel को जरूर subscribe कर ले इस तरह के किसी भी notification के लिए This is all, thank you everyone